हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे छेना के रसगुल्ले। तो बहुत स्पंजी रसगुल्ले बनेंगे। तो यदि आपने अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करे। तो चलिए शुरू करते हैं रसगुल्ले बनाना। अब रसगुल्ले बनाने के लिए हमने पैकेट वाला दूध लिया है, टोन्ड मिल्क लिया है। तो इसमें फैट थ्री परसेंट रहता है, तो हमें जिसमें फैट नहीं हो, कम फैट वाला थ्री परसेंट फैट वाला ही मिल्क लेना है। अब हम दूध तपने के लिए रखेंगे। अब हमारा दूध उबल जाएगा तब हम इसमें नींबू का रस डालेंगे। तो अभी हमारा दूध उबल जाएगा, अच्छे से उबालना है आपको दूध को। अब हम आधे लीटर दूध के ही रसगुल्ले बना रहे हैं, इसलिए हमको एक नींबू ही लगेगा। यदि आप ज़्यादा रसगुल्ले बनाना चाहते हो तो आपको ज़्यादा नींबू का रस निकालना पड़ेगा। अब हम नींबू के रस को छन्नी में छान लेंगे। तो मैंने ये छन्नी में नींबू का रस छाना, जिससे कि हमारे जो बीजे हैं नींबू के वो नहीं जाएंगे। और यदि आपको नींबू नहीं मिले तो आप विनेगर से भी दूध को फाड़ सकते हो। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे। अब हमारा दूध अच्छे से उबल चुका है, तो अब हम इसमें नींबू का रस डालेंगे। तो हमको इकट्ठा नींबू का रस नहीं डालना है, थोड़ी थोड़ी देर में हमको नींबू का रस डालना है, ताकि जो हमारा छेना अच्छे से सॉफ्ट छेना बनेगा। तो हम थोड़ी थोड़ी देर में इसमें डालेंगे। कई बार क्या होता है कि दूध फटता नहीं है, तो हमको क्या करना है, थोड़ी देर के लिए नींबू का रस डालने के बाद हम गैस को चालू कर देंगे धीमे पर, तो हमारा दूध अच्छे से फट जाएगा। हमको एकदम से नहीं डालना है, पूरा रस थोड़ी थोड़ी देर में डालना है।
अब हमारा दूध अच्छे से फट चुका है। देखिए थोड़ी देर हमने इसको ऐसे ही छोड़ दिया था नींबू का रस डालकर, तो हमारा दूध फट चुका है। अब हम कोई भी बर्तन लेंगे इस प्रकार से, उसके ऊपर हम जो आटे वाली छन्नी रहती है उसको रखेंगे और उसके ऊपर हम कोई भी कॉटन का कपड़ा लेकर इसमें अच्छे से बिछा देंगे ताकि जो हमारा दूध है वो हम अच्छे से इसमें छान सकें। अब हमने जो दूध तपाया था हम इसको इस पे डालेंगे और इसके ऊपर हम ठंडा पानी डालेंगे। अब जो हमारा पानी है पूरी तरीके से निकल जाएगा, क्योंकि हमने इसमें नींबू डाला था, तो हम इसका पानी पूरी तरीके से निकाल देंगे। और अब हम इस छेने को दो तीन बार धोएंगे। अब हम इस छेने को अच्छे से फिर से छन्नी में फैलाएंगे और पानी डाल डालकर अच्छे से धोएंगे, ताकि जो हमारी खटाई है, जो हमारा नींबू का रस है वो पूरी तरीके से निकल जाएगा और नींबू का जो स्वाद है वो हमारे रसगुल्ले में नहीं आएगा। तो हमको अच्छे से धोना है। अब धोने के बाद हम इसको इकट्ठा कर लेंगे इस कपड़े को, और कपड़े को इकट्ठा करने के बाद हम पूरा पानी इस तरीके से निकाल देंगे। अब हमने इसका पानी निकाल दिया है, हमें थोड़ा पानी भी रहने देना है। और आधा किलो का डिब्बा हम जिसमें वजन हो उसको हम इस पे कोई भी बर्तन को रख सकते हैं। अब हम इसको कम से कम पाँच या दस मिनट ही रखना है, ज़्यादा नहीं रखना है। यदि हम ज़्यादा रखेंगे तो हमारा जो पानी है वो पूरी तरीके से निकल जाएगा। हमें पूरा पानी नहीं निकालना है ताकि जो हमारा छेना है वो सॉफ्ट नहीं रहेगा। पूरा पानी निकाल दिया तो थोड़ा पानी भी रहने देना है। तो इस तरीके से हम देखेंगे हमारा छेना बहुत अच्छा बना है।
अब हम छेना बॉल का डो तैयार कर लेंगे। तो इस तरीके से हम छेना को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। इसी प्रकार से हमें थोड़ी देर गूंथते रहेंगे। हमें इसे जब तक गूंथना है जब तक छेना स्मूथ ना हो जाए। अब हम छेना को हथेली की सहायता से मसलना है। जिस प्रकार से मैं कर रही हूँ उसी प्रकार से आपको करना है। इसमें करीब चार से पाँच मिनट लगेंगे, पर ये रसगुल्ले बनाने की रेसिपी का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, जिससे रसगुल्ले टूटेंगे नहीं और बहुत स्पंजी भी बनेंगे। हमें जब तक करना है जब तक छेना हमारा हथेली में और प्लेट दोनों में चिपकना छोड़ दे। अब हमारे छेने ने चिपकना छोड़ दिया है, मतलब हमारा डो तैयार हो चुका है। अब हमारा छेना तैयार हो चुका है, तो हम छेना बॉल बनाएंगे। हमें हल्के हाथों से बॉल बनाना है, दरार नहीं आना चाहिए, नहीं तो हमारे रसगुल्ले फट जाएंगे। तो इसलिए हमको हल्के हाथों से ही बनाना है। यदि आपको लग रहा है कि हमारी दरार आ रही है तो हम फिर से मिटा के छेना बॉल बना सकते हैं। अब हमने सारे छेना बाल इसी तरीके से बना लिए। चिकने बाल बनाना है आपको।
तो हमारे पूरे छेना बाल तैयार हैं।
अब हम चाशनी बनाएंगे। इसके लिए मैंने एक कटोरी शक्कर ली है। एक कटोरी या एक कप आप शक्कर ले सकते हो। जिस कटोरी से आप शक्कर ले रहे हो उसी कटोरी से आपको पानी डालना है। तो मैंने पाँच कटोरी पानी डाला है। तो एक कटोरी पे आपको पाँच कटोरी पानी डालना है। तो अब हम इसको अच्छे से उबलने देंगे। पाँच कटोरी पानी डालने से हमें बीच में आवश्यकता नहीं पड़ेगी।
अब हमारी चाशनी अच्छे से उबल चुकी है और हमारे जो बुलबुले हैं वो ऊपर आने लगे हैं। तो हम एक एक करके छेना बाल डालेंगे ताकि हमारी चाशनी का टेम्परेचर लो ना हो और हमको हाई फ्लेम पर ही इसको रखना है। यदि हमारी बॉल चपटी हो गई है तो फिर से हम गोल करके ही डालना है। तो हमारे आधे लीटर में आठ बॉल बनी हुई है। अभी आपको गैस का फ्लेम हाई रखना है, लो नहीं करना है। डेढ़ से दो मिनट तक हम इसको ऐसे ही खुले में ही, इसको अभी ढकना नहीं है, हमको इसी तरीके से हमको उबालना है। डेढ़ दो मिनट के बाद हम इसको ढकेंगे। हमें गैस का फ्लेम हाई रखना है। अब हम इसको ढक देंगे। अब हमने तीन से चार मिनट के लिए ढककर रख दिया था। तीन चार मिनट होने के बाद हम इसको देखेंगे कि हमारे रसगुल्ले बहुत अच्छे से फूल चुके हैं। अब हम इनको पलट देंगे। हमको धीरे धीरे पलटना है ताकि हमारे जो रसगुल्ले हैं वो टूटेंगे नहीं। और फिर हम इसको ढककर रख देंगे। फिर हमको तीन से चार मिनट फिर ढकना है। रसगुल्लों को पलटने के बाद हम देखेंगे कि हमारे रसगुल्ले हुए या नहीं। तो अभी हम देखेंगे कि हमारे रसगुल्ले कहीं अंदर से कच्चे ना रह जाएं, इसलिए हम पाँच मिनट के लिए इनको धीमे आंच पर रखेंगे।
अब हमारे चार मिनट हो चुके हैं, तो हमारे रसगुल्ले बहुत अच्छे से फूल चुके हैं। अभी तक हमारा गैस का फ्लेम हाई था, अब हम लो करेंगे। अब हमारे छेना रसगुल्ले बनकर तैयार है। यदि हमको इस प्रकार के रसगुल्ले बनाना है तो हमको कुछ विशेष बातों का ध्यान देना होगा, तभी हमारे रसगुल्ले अच्छे बनेंगे। हम जो दूध ले रहे हैं, या तो हमको गाय का दूध लेना पड़ेगा। यदि हमको गाय का दूध नहीं मिलता है, हम पैकेट वाला दूध ले रहे हैं, तो हमको थ्री परसेंट फैट वाला दूध लेना पड़ेगा। कम फैट वाला दूध ही लेना है, तभी हमारे रसगुल्ले अच्छे से बनेंगे। दूसरी बात यह है कि हमको मिक्स अच्छे से करना है। यदि हम मिक्स अच्छे से करेंगे तो हमारे जो रसगुल्ले हैं वो फटेंगे नहीं और हमारे रसगुल्ले अच्छे बनेंगे। तीसरी बातों का ध्यान हमें ये देना है, हमें चाशनी में एक एक करके रसगुल्ले डालना है ताकि जो चाशनी का टेम्परेचर है वो कम ना हो और हमारे रसगुल्ले अच्छे से फूलेंगे। यदि हमारी चाशनी बाद में पतली लग रही है तो हम उसमें थोड़ी सी चाशनी मिला सकते हैं। और यदि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलें।